करक राशी वालों के लिए साल का आखिरी महीना दिसंबर मिले जुले फल प्रदान करेगा। हालांकि माह की शुरुवात में आपको अपने कारियों में मन्चाही सफलता प्राप्थ होगी और इस दोरान किसी प्रभावी व्यक्ति की मदद से किसी बड़ी समस्या का समाधान निकल आने पर मन को सुकून मिलेगा। इस दोरान मित्रों और सगे संबंधियों से भी पूरा सहियोग मिलेगा। पैतरिक संपत्ती की प्राप्ती में आ रही अर्चने दूर होंगी। नौकरी पेशा के लिए भी यह समय अनुकूल रहेगा। कार्यक्षेत्र में बॉस की पूरी कृपा बरसेगी। किसी बड़े प्रोजेक्ट की जिम्मेदारी आपको मिल। सक्ती है। आपके हाथ से निकल सकते हैं। इस दौरान आपको घर और बाहर दोनों जगह लोगों की छोटी मोटी बातों में उलचने। की बजाए उसे इग्नोर करना बहतर रहेगा। दिसंबर महीने के तीसरे महीने में घर-परिवार के संग अचानक से कहीं घूमने-फिरने का ख्याल रखना होगा। इस दौरान आपको अपनी दिंचर्या और खान-पान पर विशेश ख्याल रखने की जरूरत रहेगी। महा के उत्तरार्थ में नौकरी पेशा लोगों को मंचाह, प्रमोशन या पदोनती की प्राप्ती हो सकती है। यदि आप अपने कारोबार में बदलाव या विस्तार करने की सोच रहे हैं, तो यह समय आपके लिए अनुकूल रहेगा। प्रेन संबंध की। दृष्टी से इस माह आपको अपने कदम फूंक-फूंक कर बढ़ाने की जरूत रहेगी। अपने प्रेन संबंध के प्रती इमानदार रहें नहीं, तो बने बनाए संबंध तूट सकते हैं। एक्स्ट्रा अफेर जैसी समस्या आपके वैवाहिक जीवन को भी प्रभावित कर सकती है। जीवन साथी की भावनाओं और जरूरतों को भूलकर भी इग्नोर करें। उपाय प्रतिदिन भगवान शिव की विधिविधान से पूजा और चालीसा का पार्ट करें।